अगर मुस्लिम और यादव ने वोट नहीं दिया तो हम उनका काम नहीं करेंगे। हम चाय पानी तो पूछ लेंगे, लेकिन काम किसी भी सूरत में नहीं करेंगे। आप भी हैरान हो गए होंगे ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ। दरअसल ऐसा मैं नहीं, जेडीयू के माननीय कह रहे हैं। आपने ठीक सुना, जेडीयू सांसद है devesh chandra thakur, उनकी ये भाषा है, उनका बयान है और जब से उन्होंने इन शब्दों का इस्तेमाल किया है बिहार में सियासी बवाल मच चुका है। और ये है आ, समीकरण के तहत MY समीकरण, और ये इन्हीं को टारगेट किया है किसने, जेडीयू के माननीय सांसद ने। अब सियासी बवाल इसमें ये मचा है, आरजेडी का कहना है कि क्या देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी जाति पूछकर काम करते हैं? क्या वह जातियों के आधार पर भी लोगों की समस्याएं सुनते हैं, समस्याओं का निपटारा करते हैं? क्योंकि जिस तरीके से माननीय सांसद की भाषा है, सीधे नाम लेकर कहा गया है कि आप मुस्लिम और यादव हैं तो आपका काम किसी भी सूरत में हम नहीं करेंगे, क्योंकि आपने लोकसभा चुनाव में हमें वोट नहीं दिया है और अगर आपने वोट नहीं दिया है तो हम पे भी आपका अधिकार नहीं है कि आप किसी भी सूरत में हमसे कोई काम करवाएं या अपनी मांग हमारे सामने रखें। दरअसल ऐसा होता नहीं है, लेकिन ये माननीयों की भाषा है, ये नए दौर की राजनीति है। ये बहुत वक्त से चला आ रहा है कि जातियों को देखकर ही राजनीति में लोग आगे बढ़ते हैं और उनका जनाधार भी, उनका कद भी बढ़ता है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो फिर टिकट वितरण में जातियों को वरीयता नहीं दी जाती, जातियों को प्रमुखता नहीं दी जाती। जबकि होता यही रहा है, चाहे जिस भी पार्टी का आप जिक्र कर ले, चाहे वो बीजेपी हो, आरजेडी हो, जेडीयू हो, हम हो या फिर एलजेपी हो या फिर देश की अन्य कोई भी पार्टी, सब जातिगत राजनीति करते हैं और जातियों के आधार पर ही वो अपना बेस वोटर भी तैयार करते हैं, अपना जनाधार भी तैयार करते हैं और उसी के हिसाब से काम भी करते हैं। यह और बात है कि कोई खुलकर मंच से इन बातों का जिक्र नहीं करता है, लेकिन devesh chandra thakur ने सीधे सीधे कह दिया कि हम मुस्लिमों का और यादवों का काम किसी भी सूरत में नहीं करने वाले हैं। हालांकि विपक्षी खेमे से एक के बाद एक सवाल उठाए जा रहे हैं, इसका जवाब या इसकी सफाई जेडीयू की तरफ से उस तरीके से नहीं आई है। और साथ ही साथ मैं इनके प्रोफाइल के बारे में एक और जानकारी दे दूं आपको, ये सिर्फ सांसद नहीं है, विधान परिषद के पूर्व सभापति भी हैं। मतलब इतने जिम्मेदार ओहदे पर रहने वाले इन्होंने ऐसी भाषा का, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया है जिसे दोहराना मुश्किल है, क्योंकि इस तरीके की राजनीति कोई नहीं करता है। जब देश के प्रधानमंत्री या केंद्र सरकार के तरफ से जो भी योजनाएं आती है उसमें इस बात का जिक्र होता है सबका साथ सबका विकास, यानी कोई जाति धर्म देखकर किसी के लिए कोई योजना तैयार नहीं की जाती है। और राज्य स्तर पे भी और देश के स्तर पे भी ऐसी कोई योजना नहीं है जिसको जातिगत आधार पर तैयार किया गया हो या फिर धर्म के एंगल से तैयार किया गया हो। केंद्र सरकार या राज्यों की सरकारों की हर योजना हर जाति हर धर्म के लोगों के लिए उसी तरीके से मान्य है, आरक्षण के मसले को छोड़कर, क्योंकि आरक्षण का मसला एकदम अलग मामला है, वो संविधान में नहीं था और संविधान के अनुसार ही आपको आगे भी बढ़ना है। उसमें भी अगर कोई फेरबदल करता है तो उसकी नियमावली है और उसको लेकर सवाल भी उठाए जाते हैं। अब आने वाले वक्त में क्या जेडीयू और नीतीश कुमार की तरफ से इस पर कोई सफाई आती है? क्या ये कहा जाता है कि ये इनका निजी बयान है या उनकी तरफ से कोई माफीनामा या फिर कोई सफाई पेश की जाती है कि नहीं? अभी बहुत घंटे गुजर चुके हैं, अभी तक कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है। लेकिन जाहिर सी बात है, बिहार चुनावी प्रदेश है, एक साल में चुनाव वहां फिर होना है। अगर इस तरीके से जातियों में डिवाइड करके देखा जाए तो नुकसान पहुंचना स्वाभाविक है। तो ऐसे में आनन फानन में अमूमन पार्टियां क्या करती है, वो कंट्रोल करने की कोशिश करती है। तो क्या नीतीश कुमार या फिर उनके और किसी वरिष्ठ चेहरे की तरफ से कोई सफाई आती है devesh chandra thakur को लेकर, जिन्होंने सीधे जातियों का नाम लेकर या धर्म का नाम लेकर उन्होंने कहा है कि हम इनका काम नहीं करेंगे, मुस्लिमों का, यादवों का काम नहीं करेंगे। ये एमवाई समीकरण है जो कि लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव के जनाधार माने जाते हैं, ये उनके वोटर माने जाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सारे यादव या सारे मुस्लिम उन्हीं को ही वोट करते हैं। ऐसा भी है कई जगहों पे किसी और समीकरण के तहत या किसी चेहरे के बदौलत वो दूसरे को भी वोट करते हैं, ये भी एक सच्चाई है। और इस सच्चाई को देखते हुए, या अगर वोट नहीं भी देते हैं, अगर कोई नाराजगी में वोट नहीं भी देता है, तो ये कहीं से भी नियम नहीं है कि आप उसका काम नहीं करेंगे, या कोई सांसद हो या फिर विधायक, वो किसी चुनावी सभा से जाकर या किसी कार्यक्रम स्थल से जाकर ये नहीं कह सकता कि चाय पानी तुम आपको पूछेंगे लेकिन काम नहीं करेंगे। अब देखिए, इस मामले पर सियासत तो खूब हो रही है, लेकिन आने वाले वक्त में इसका पटाक्षेप कैसे होता है, इसके लिए थोड़ा इंतजार कीजिए।